जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ पूजा और मंत्र जाप करने के बाद तुरंत ये एक काम जरूर करें, इससे आपके घर में माता काली और दुर्गा का पहरा होने लगता है, यानी कि माता दुर्गा और माँ काली आपके घर में सदैव के लिए वास करने लगती हैं। जब आप पूजा पाठ मंत्र जाप करने के बाद ये एक कार्य करते हैं। अब कुछ भक्त ऐसे हैं माँ दुर्गा काली के जिनको इस चीज़ की जानकारी है और कुछ भक्त ऐसे हैं जिनको इस चीज़ की जानकारी है ही नहीं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि डायरेक्ट पूजा पाठ कर लेते हैं, मंत्र जाप कर लेते हैं, फिर वो उठ जाते हैं। लेकिन कुछ कार्य ऐसा भी होता है जो कि पूजा पाठ से रिलेटेड होता है, जैसे जिस देवी की या देवता की आप पूजा पाठ कर रहे हैं तो उसका ये कार्य भी ज़रूर करें। पूजा पाठ करने के बाद, मंत्र जाप करने के बाद, इससे आपके घर में माता दुर्गा और माता काली का हमेशा के लिए वास होता है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं माँ दुर्गा काली की। अन्य आप किसी भी देवी देवता के भक्त हैं तो आप उनके मंत्र के जाप करते हैं, आप उनकी पूजा पाठ करते हैं अपने घर में, तो ये एक काम उनके नाम से ज़रूर कर ले करें, अपने देवी देवता के नाम का। इससे आपके घर में आपके देवी देवता जिसका आप पूजा कर रहे हैं, जिसका आप मंत्र जाप कर रहे हैं, उसका आपके घर में वास होने लगता है और सदैव के लिए पहरा होने लगता है। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी भक्तों को पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बताने वाली हूँ। लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो वही जितने भी काली माता या दुर्गा माता के भक्त हैं, <clears throat> उन सभी भक्तों को मैं बता रही हूँ इस वीडियो में एक ऐसा कार्य जो सभी भक्तों को अपने घर में करना चाहिए। ये कार्य करने से आपके घर में उस देवी देवता का वास होने लगता है जिसकी आप पूजा कर रहे हैं। अब जितने भक्त माँ काली के हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं वो ये कार्य ज़रूर करेंगे। अन्य और किसी देवी देवता के भक्त हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं तो वो लोग इस कार्य को ज़रूर करेंगे। इससे आपके देवी देवता जिसकी आप पूजन कर रहे हैं अपने घर में, उसका वास आपके घर में हमेशा के लिए होने लगेगा। आपके घर में कभी भी जीवन में नेगेटिविटी शक्तियाँ कुछ नहीं आएगा जब आप अपने घर में ये कार्य करेंगे। तो चलिए मैं आप सभी को बता देती हूँ, आपको पूजा पाठ मंत्र जाप करने के बाद तुरंत ये कार्य ज़रूर अपने घर में करना चाहिए। तो आपको करना क्या है, आपको जब आप अपने घर में पूजा करते हैं तो पूजा करने से पहले एक लोटे में, छोटे से लोटे में पानी भरें।
पानी भर के उसमें गंगा जल डालें, ठीक है। गंगा जल डालने के बाद थोड़ा सा उसमें दूध डाल दें, थोड़ा सा उसमें सरसों के तेल की बूंद डाल दें, थोड़े से उसमें चुटकी भर काले तिल डाल दें। ये चीज़ डाल के अपने घर के मंदिर में रखो जब आप पूजा पाठ करते हो। जैसे आप सुबह करोगे तो सुबह ये चीज़ रखोगे मंदिर में, शाम को करोगे तो शाम को भी यही चीज़ करोगे। तो ये मंदिर में रखोगे, जब आप जोत जला लोगे, धूप बत्ती अगरबत्ती लगा लोगे, माता को भोग लगा दोगे, सब कुछ कर दोगे, मतलब जब आपकी पूजा मंत्र जाप समाप्त हो जाता है तो तुरंत ही आप लोगों को उस लोटे को उठाकर अपने हाथ में पूरे घर में आपको उस उस लोटे का पानी जो है छिड़कना चाहिए सब जगह थोड़ा थोड़ा। क्योंकि जब आप किसी भी देवी देवता या भगवान के मंत्र का जाप करने बैठते हैं तो स्वयं उसके मंत्र की जो शक्ति की ऊर्जा है वो आपकी ओर ही आती है, ठीक है। तो वो सीधा डायरेक्ट आपके मंदिर में आती है। तो मंदिर में आती है तो जो जो चीज़ें आपके मंदिर में रखी होती है उन चीज़ों में उसका वास होने लग जाता है। अब जैसे आप जो ये लोटे का पानी अपने मंदिर में रखेंगे पूजा करने से पहले और उसको पूजा करने के बाद, मंत्र जाप करने के बाद उसको उठा के अपने सभी घर के जितने भी आपके घर में कमरे हैं, जितने भी हैं, पाँच हैं, दस हैं, जितने भी हैं, उन सभी कमरों में आपको थोड़ा थोड़ा जल छिड़कना चाहिए सब जगह। इससे क्या होता है, जो मंत्र के जाप आपने करे हैं उसकी शक्ति की ऊर्जा आपके उस पानी जल में आ जाती है। जो जल आपने मंदिर में रखा है उस जल में आपकी वो शक्ति की ऊर्जा उसमें आकर बैठ जाती है। और फिर वही चीज़ आप अपने घर की चारों तरफ ही छिड़कते रहेंगे, मतलब सब जगह डालते रहेंगे, तो आपके घर में उसी देवी देवता का हमेशा के लिए वास होता है और हमेशा के लिए आपके घर में वो देवी देवता विराजमान हो जाता है। तो इसी तरीके से सभी भक्तों को इस चीज़ की जानकारी होनी चाहिए जो जो अपने घर में पूजा पाठ करते हैं। कुछ लोग हैं जिनको इस चीज़ के बारे में कंफर्म अच्छे से पता है, ठीक है, और कुछ भक्त ऐसे हैं जिनको इस चीज़ के बारे में बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है, पता ही नहीं है। वो क्या करते हैं, डायरेक्ट पूजा पाठ कर लेते हैं, बस उनका हो गया। ऐसे नहीं होता। पूजा पाठ करने के बाद तुरंत ये कार्य भी आपको करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, मैंने आप सभी को बिल्कुल अच्छे तरीके से समझा दिया है, आपकी समझ में आ गया होगा। अब हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव, माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामनाएं जल्द से जल्द पूरी करें। खुश रहें आप और खुश रहे आपका परिवार।